हेलो स्टूडेंट्स वेलकम हिर आगेन और माई चैनल जानकरी हित माई सेल्फ हित अभिलाशी शर्मा एक वरी फिर बिजनस स्टडीज जो कुमर्स था बड़ा महत्वपुन सब्जेक्ट है उस दे वीच पार्ट सेकिंड दे रूप दे वीच आज मैं तो डेना लेक वीडिय जो शेयर कर रहे हैं रिगार्डिंग mcqs टॉपिक जिसने रिगार्डिंग आसी आज दे mcqs मुल्टिपल च्वाइस कोईशन शेयर करांगे वह है जॉइंट स्टॉक कंपनी या सन्युक्त पुंजी कंपनी इसने रिगार्डिंग आज दी वीडियो दे वीच आओ अगे डेशन वीर दा कंपनी स्टॉक क्या एंड राद रखाणव कंपनी य्सनों सांजी स्टॉक कंपनी कें ने वपार्ड कंणता अई कजिया रूप है जिते कंपनी जे शेयर होलों कंपनी दे शेयर होल्दर स्थीन दिवारा ख्रीद्याते वेच हो जा सकत है इस असी स्केल है उन्हों इनलार्ज करना है तो देवस्ते बेस्ट जड़ी बिजनस ओर्गनेशन दी फोर्म है ओ ज्वाइंट स्टो कंपनी होंदी ज़ाइंट स्टो कंपनी ओनली एग्जिस्ट इन लौग है और देओर इस इस नोई का आर्टिफिशन लीगल पर्सन मन्या जान जैधो इक वरारी इस दी इन कार्परेशन होजन्द है जिसनो सी निखमी करन कहने है होजन्द है ता अपने आप ज्वाइंट स्टो कंपनी है जड़ी यह है अपनी इक अलग पहचान बनालन दी है In a joint store company, the liability of the shareholders is limited to the value of unpaid share capital in the company. Joint store company ने भी जड़ी shareholders हो देने, ओना ने जड़ी liability है, अपने जिने भी share capital देवी चुना दी investment है, उत्थे तक ही सीमित हो दी. Students, एक brief introduction सी, मैं एक गल्द उन्हों clear करना चाहतना है, जदों भी किसे concept not related, असी MCQs करने ने, objective drive question करने ने, एक गल्द साफ है, पहला से उन्हों detail दे which concept समझना बड़ा जोड़ी है. मैंनों लग दे तुसी सारे पहला इस concept नों पढ़ चुके होंगे, आओ अपनी उस जो असी पड़ेगा सी, उन्हों सी खुद नों evaluate करके देखिए, कि साड़ी MCQs जो उन्हें direct questions होंदे ने, close ended questions ने, कोई open discussion नहीं कर सकते, जस डिरेक्ट answer देना होंदे MCQs देवीच, तो तोड़ी knowledge जो तुसी गेन किती पढ़के, उन्हों पहचाननदा सबतों best exam है अपने आप देवीच, आओ अज दे इस concept देवीच, जो MCQs ने joint stroke company अर्लेटर उस तोड़ेगा, उस तोड़ेगा देवीच, अपने score वी नाल पहला question, a company is formed by joint stroke company है, इसनो dash दुवारा बनाया जानदा है, चार option ने, government, directors, promoters, and honors, जिसनो मालक कहन देने, सिरकार, director, promoter, जा मालक, इसनो कौन बनादा है joint stroke company, just accurate answer सोचन दी, कोश्च करो है न, चारा आ देवीच, कहीं close अनू महसूस होंदे होंगे, आओ right answer देखे, तुसी क की सोचा दे right की है, and students answer is C promoters, जो promoter ने उस company नो जड़ी form कर देने, उनो बना देने, जड़ी या initial efforts ने company नो formation दिया हो, promoters से दुवारा की थिया जान दियाने, student next question, how many members or subscribers have to sign a memorandum of association in case of private company, जे करिक निजी company दे मामले दी गल करिये, किन्ने मेंब्रा नो जो memorandum of association, MO यू नहीं है, that is MOA, memorandum of association ते sign करने बेंदेने, memorandum of association ते किन्ने members sign कर देने, एक private company दे लई, जो start नहीं दे विच एक document तियार कीता जानता है, जिसनो आसी MOA केनने, memorandum of association, उसलिए कटो कट किन्ने members जड़ेने, sign कर देने, private company नो establish करने लिए, four options are there, five, seven, two, और ten, सोचो, मेरे खलतों सी सोच दे होंगे, तो उन्हों एक question बड़ा असान है, आओ, next question दा answer देखिए, right answer is C, that is two persons, जो memorandum of association है, उसनों sign करने वाले किन्ने members जा सब्सक्राइबर होंदेने, दो, next question student, question number third, what is the full form of OPC, OPC दी full form की है, चार options ने, one primary company, one person company, C option is none of A and B, D, both A and B, सोचो, थोड़क त्या अन्नल सोचने हैं सी इसनों, मेरे खालतों नोंगे था question दा answer भी तुसी सोच लिया होगा, आओ, चेक करें साड़ा answer सही है, जाना, answer is OPC दी, जो full form है, वो है one person company, एक कोई व्यक्ती सब कुछ कर रहा है, picture भी शो कर रही है, one person company, that is OPC, full form है, is the next question number, question number four है students, a private company can be formed with a minimum dash of members, एक private company कटो कट किन्य मेंब्राने नाल बनाई जा सकती है, कटो कट किन्य मेंब्राने नाल प्राइवेट कंपनी बनाई जा सकती है, इसनों related question अलड़ी आ चुक है, options ने थे, A, two persons, B, seven, C, option है three, D, option है ten, आओ इदा right answer चेक करिए, right answer is two, right option जाओ है A, किन्य मेंबर चाहिंद ने, कटो कटो कर दो चाहिंद ने, एक private company दी formation दे लई, next question, question number five, question number five है students, a public company can be formed with the minimum of dash members, जो एक public company है, उसनों बना दे लिए कर दो किन्य मेंबर चाहिंदेने, चार उप्षन ने, दो चाहिंदे ने, दस चाहिंदे ने, वी चाहिंदे ने, या सच चाहिंदे ने टू, टैन, ट्विंटी और सेवन पबली कम्पनी गैने भी फॉण्ड विदा मिनियूम ओफ डैश मेंबर्स सोच चुके होंगे तुसी, आओ आंसर नो चेक, राइट अंसर इस सेवन तो स्टूरेंट क्लियर हो गया, प्राइविट कम्पनी नो बनान दे लेए, दो मिंबर को टोट सेहीं देने ते पबली कम्पनी दे लेए, साथ मेंबर सेहीं दे लेए, कलियर, मेरे एक हाल दोड़े सारे आंदे, आल्मोस्ट दस नवीचों, आल्मोस्ट दस नमबर हो चुके होंगे, नहीं होए ता, नेक्स टाइम होनवाले ने, ये तुसी त्या अनल इस वीडियो नो अग्गे दे दे लेए, किस नो बनान दे लेए, कानूनी करवाई सब तो ज़्यादा है, चार ओप्शन ने, सोल ट्रेड नो, बी ओप्शन है, पार्णरशिप, सी ओप्शन है, कांपनी, डी ओप्शन है, कॉपरेटिव सुसाइटीज, इनना चो किस ओर्गनाजिशन नो बनान दे वीच कानूनी फार्मेलिटीज, सब तो ज़्यादा ने, सोच चुके होंगे, सोल ट्रेड दा मतलब है, एकाक की वेपार, एकको वेपार लिखावे थे, एकाक की वेपार, कल्ले व्यक्ती दावापार, पार्णरशिप, सांजे दारीजिनू, पाईवाली कहन दे ने, कंपनी, सह, कापरेटी सोसाइटी जो ने, सहकारी से वावा, मेरे कल, राइट आंसर तो नूँ पता, सब तो ज़्यादा ने, कंपनी दी फार्मेशन चुन दियाने, लीगल फार्मेलिटीज, तान राइट आंसर इस नोट ए, राइट आंसर इस सी कंपनी, ओके, एक क्लेरिकल मिस्टेक नोट ए, इस सी कंपनी, कंपनी दी फार्मेशन दे विचे सब तो ज़्यादा जड़ी लीगल फार्मेलिटीज हों दियाने, इन कंपरेशन तो अधर थ्री, नेक्स्ट क्वेशन दी गाल कर दें स्टूरेंट, क्वेशन 7, शेर होल्डर्स एंड कंपनी आर, शेर तारक दे क ने वखरे वखरे ने या दोनों ने ये ते भी आंसर, या ये ते भी दे विचे हो, कोई भी नहीं, जल्दी सोचो, शेर होल्डर ते कंपनी, की ने आपस दे विचे, आंसर इस सेपरेट, क्योंकि ये ना दी सेपरेट एडेंटिटी हों दिया है, शेर होल्डर ते कंपनी, अपने आप दे वीचे सेम नहीं है गे सेपरेट ने सो दर राइट ओप्शन इस बी सेपरेट बखरे बखरे ने दोनों नेक्स्ट क्वेशन कल करदे है क्वेशन नमर एट एक कंपनी इनकॉर्परेटर्ड अंडर डैश एक कंपनी नो निरमित किता जानता है किस दे अंदर किस दे अधीन कंपनी जग चैक्ट 1920 चैक्ट 1958 चैक्ट 2013 चैक्ट 1932 मेरे खलच मैक्स्मड टूर्इंटल नो непाश करदेए आपकरनी हिए कंपनी जग चैक्ट 2013 राइट ऑपशनिज़ essaarmed कंपनी दा निर्मान कीता जानता है नेक्स्ट कुश्चन कुश्चन 9 विच फेक्टर्ज आ टू बी कंसीडर्ड फॉर सेटिंग आप न्यू बिजनस तुसी नमाव पार शुरू करने इना चुक किड़े फेक्टर्ज तुसी कंसीडर करते हो कि त्यांच रखे जाने चाहिए चाहिए ओप्षन ने ए बिजनस लोकेशन कारोवरदस्थान बी आप्षन है फिनांशल रिसौर्स वित्ति साधन जिसनु पैसे दे साधन कह सकते हैं आथी शी ऊप्षन है गर्मेंट पल्सी सरकार्दी निती लिए और बी स्विफ आउप्षन एज ते सारे आस्तुएस रा ने इस question दे कोड़ेंगे ती नान हुई ते आंच रख किसे business establish किसे भी टाइब दे business नों जिसनों सी नवे business दे रूट शुरू करना है उन्हों शुरू कर सकते हैं question is question number 10 power value of share means dash value of the shares shares the power value ब्राबर जिसनों कहते हैं दे मुल्दा मतलव की है यह दा मतलव की है share दे ब्राबर मुल्दा मतलव dash share दा मुल्दा केड़े मुल्दी खाल करने हैं आसी share दे face value, b option market value, c option actual value, d option ननो दावाब अंकित मुल जो उसते लिख्या है market मुल जो बजार्च है असल मुल जिनों actual value कहरे ने उपर वाला वीचो कोई भी ने इस्टुएंट सोचो केड़ा मुल है पार वैल्यू दा मुल्दा मुल्दा यास स्टुएंट राइट ऑप्शन इस ए फेस वैल्यू फेस वैल्यू जो उसते अंकित मुल है share दे उते स्टुएंट पहला share certificate होंदे सी उनना दे उपर उसा share दी जो बेसिक प्राइस जड़ा लिखा होंदा सी that is the पार वैल्यू माल लो 10 रुपे दा share है ता पार वैल्यू 10 रुपे होगी मार्केट वैल्यू जो रूटीन दे विच शेर चाप डाउन होंदेने फेस वैल्यू जो रिगार्डिंग मैं दसे आवे थे एक थोड़ा आज कलो दा परचलन आल्मुस्ट खत्म हो चोके नेक्स्ट वर्ल कर दें स्टूडेंट्स कुश्चन नंबर 11 कुश्चन नंबर 11 इस विच टाइप ओफ और्गनाजिशन इस ग्रेटली इफेक्टर वैदा कंपनी बी ऑप्शन इस सोल प्रोप्राइटर्शिप सी इस पाइवाली जा सांजेदारी इना विचों या इस सारे सोच लिया तुसी रसाइगा आंसर येस स्टूएंट आइट आंसर इस कंपनी कंपनी दे उपर सब तो जाला गवर्मेंट रूल्स एंड रेगुलेशन ने गवर्मेंट रेड़ा कंट्रोल है वो लाग वो होंदा है उसनु हर खाला चुप योग इस शब्द करना चाहीं दे केड़े शब्दी वर्तों करनी चाहीं दिया ए ओप्शन पी बी लिमिटेड जिसनु प्राइवेट लिमिटेड कह सकते हैं जा प्राइवेट लिमिटेड पी बी दा मनला पब्लिक लिमिटेड भी है या दर इस आंसर इज डी लिमिटेड कोई भी पब्लिक कंपनी जेकर इस्टैबलिश कीती जानती हो दे नाम दे अंड देविच लिमिटेड शब्दा आना बहुत जरूरी है जी मैं इंडिया दिया मैं कुछ टॉप पब्लिक सेक्टर कंपनी दे नाम दास रहे हैं इंडियन ओयल कॉर फॉर परिशन लिमिटेड इस सारी कंपनिया पब्लिक सेक्टर कंपनी ने हैं तोसी देखो इंडिया दे बीच आना दे नाम दे अंड दे लिमिटेड एल्टी दा मतल्ला ऐल्टी दी फुल फॉर्मशन की है लिमिटेड क्लिये मेरे खाद दो नंबर दोड होर होगए होंग कुशन कुशन नुमर 13 एक कंपनी है एक कंपनी दी डैश हुंदी है की हुंदी है सेपरेट लीगल एंटर्टी वक्री कनूनी पहचार बी ऑप्शन इस प्रिपेच्वल एग्जिस्टेंस सदीवी होंद हमेशा रहनवाल एग्जिस्टेंस लिम्टेड लाइविल्टी सी ओप्शन सीमित देंदारी और हो दावाव या सारे सोच लेया तुसी यस हैरान ता होगे किस तरह दे क्विश्चन ने एक्जाम ची स्ट्राइब दे क्विश्चन ही आंदने यस तुरेंस आओ आओ आंसर चाहिए जो इक कंपनी है उस दी सेप्रेट लिगल एंटेटी भी होंदी है प्रपेचुल एग्जिस्टेंस भी होंदी है लिम्टेड लाइविल्टी भी होंदी है इस करके राइट ओप्शन इस आंसर डी ओल अफ दावाव नेक्ट प्शन बदलेच की मिलना होंदा उनू चार ओप्शन जो होना उनू बदलेच मिल दाऊंदेगी ने ए इंटरस्ट व्याज बी कमिशन सी प्रॉफिट लाव डी डीविडेंट लावाईश तो आनू इस आंसर आंदा होएगा जे कर तो सी कंपनी देवारे पहला डिटेल च पड़े है आओ इदा राविट अंसर देखें match करके D option is dividend लावाइंश profit दे विचों जो हिस्सा shareholders नूँ प्रापत कीता जानदा है उन्हों सी dividend या लावाइंश कहने है याद रख्यो ओके, next question number 15 capital of companies divided into units which are called किसे भी पुंजी, company दी पुंजी नूँ कुछ units से भीच इकाईयां चे बंड़े जानदा है जिना नूँ की कहा जानदा है diventure A option B option share C option stock, D option bond companies जिने भी capital ही गठी किती जानदी है उन्हों added units से बंड़े जानदा है हर इक unit नूँ की कहनते ने वेरे खाल तोसी answer जान चुके होंगे आउ answer मैच करिये right answer is B shares yes, your shareholder company जो पैसा invest कर देने, जिनने number of shares करे देने, ने उनना पैसा नोँ लगाना पहनदा है share the value दे accordingly इस करके company दी total जोड़ी capital होंदी उन्हों added shares दे वीच बंड़े open market दे वीच बेचाई जान दा है next question the liability of members in a company is जो company दे member होंदे ने shareholders ने उनना दी liability देंदारी dash होंदी है A limited, B unlimited asimit जा asimit A, C B option की है, asimit C stable, स्थिर रहन दी है D fluctuating, उतार चला आन दे रहन देने जो company दे members होंदे ने shareholders कह रहे है company दे जिना ने share capital दे वीच invest की तावे है उनना दी liability की नहीं होंदी है yes students our answer देखिए option is B limited liability c मित देंदारी होंदी है next question is question number 17 who are the real owners of the company company दे असली मालक कौन होंदेने A, deventure holders B, board of directors C, equity shareholders D, government deventure तारक, नर्देशक मंडल equity share तारक या सरकार इना चो क्योंडी option है के company दे असल चमालक कौन होंदेने असल चमालक होंदेने असली मालक कौन होंदेने असली मालक कौन होंदेने valid बनने जानता है उस तों कट जे होया फिर हो meeting valid नहीं होंदी एक private company दी कोई meeting बलाई जावे उस दा minimum कौरम किन्ने मेंबरान पूरा होंदे है minimum किन्ने मेंबर होने चाहिने ने ताकि कौरम नो accept कीता जा सके कि इनने मेंबरान दा group होना जरूरी सी चार option ने A2, B3, C7, D20 सोचो अलग टाइब दा question है दा कौरम means कि यह दा कौरम consists of those who attend the meeting कटोगट किन्ने दा होना जरूरी है private company दी गलकर answer is to members कटोगट दो मेंबरान में होनाल ही कौरम मन्या जन्दा पूरा हुया तो कोई भी नमा कानून जा कोई decision लिते जा सकते ने company में वारे कुछ decide करने है ता meeting जो दा legal entity है उदे ही बान पांदिया meeting दी जेकर कौरम पूर है private company इचको टोगट दो मेंबरा होना ज़रूरी है कौरम नो पूरा करन दे लेगे next question student what is the minimum कौरम of members attending meeting of a public company yes public company the meeting विच शामिल होन वाले मेंबरान दा कटो कट कौरम की है किन्ने मेंबर्स नो होना ज़रूरी है meeting दे विच a option is 3 b a option is 4 b option is 3, c option 5 d option is 7 सोचो तुसी जड़ा आँ answer मेंच करिए मेरे ख़र दोसी सोच चुके होंगे right answer student five members public limited जड़ी public company है ओदे विच कर्टो कर्ट पंज members दा होना ज़रूरी है ताहीं ओदा कौरम मनने जान दा है कि कौरम पूरा है minimum दी गल गर रहे हैं से next question question number 20 a private company can start a business after dash एक private company अपना business शुरू कर सकते है किस्तों बाद a issuing of share capital share capital पुंजी जारी करन्दों बाद after applying for registration जदो registration ली apply करता हुस्तों बाद business शुरू कर सकते है certificate of commencement जेकर registrar of companies दे वलनों उसनों अरंब दा certificate प्रापत होजे या certificate of incorporation ये incorporation आपना है निगमी करना जेकर certificate प्रापत होजेंदा है ता उसतों बाद company अपना business शुरू कर सकते है चार option है student सोचो थोड़ा technical question है आओ वेदे answer में match करी जोड़ोसी right answer is certificate of incorporation निगमी करना जोड़ों certificate प्रापत होजेंदा है अब तो बाद अलग अलग conditions ने सो students एसी total 20 questions आज दे मेरे खाल तोड़े number आलमस चाली होजे जह हुन नहीं है कि जह करेंगे जह करेंदा उस टाइम चाली मार्क्स होजेंदा होजेंदा पर इना नूँ प्रॉपर ली देखो ते अपने time to time जेड़ा कोई भी chapter है जोड़ों सी mcq करने ने पहला होजेंदा basically समझना बढ़ा जुरूरी है concept नूँ chapters नूँ पढ़न तो वाद ही mcq attempt करना हमेशा student ये मेरी humble advice है दानू I think the whole concept and contents are clear to all of you thanks for watching this video like share and subscribe my channel thank you very much